हलो भीवर्ष नमस्कार कोकिंग उशा में आप सबको स्वागत है आज मैं मैंगो और सूजी का केक बना रही हूं जिसमें मैंने जो सामिग्री ली है वो यह है मैंगो पल्प है 100 ग्राम मेरे पास घर की मलाईय निकली हुई है और यह मैंने पचास ग्राम चीनी ली है इसमें से भी थोड़ी डालूंगी आधी डालूंगी जादे नहीं क्योंकि यह हो सकता है ज्यादा मीठे आम की वज़े से मीठा हो जाए तो पचास ग्राम मैंने ली है आधी डालूंगी जैसे देखती हूं टेस्ट करके देखूंगी उसके बाद इसे उतना करूंगी और यह मैंने आदी चम्मज बेकिंग सोटा लिया है और एक पूरी चम्मज मैंने ये बेकिंग पाउडर लिया है ये बनीला एसेंस की एक चम्मज जालूंगी और थोड़े से चूटी-फूटी डालूंगी अज़े डक्कुरेशन के लिए ये हमारी सामिक्री हो गई अब हम इसको मि लाई है हमारी और ये आधी सुगर डालूंगी आधी डालूंगी बस अभी तो उसके बाद देखूँगी इसको फैटने के बाद इसी में मैं मैंगो फैटूंगी दोनों को एक बार मिक्स कर लेंगे हमारी मिक्स हो गई है अब इसमें हम ये जो मैंगो लिया है वह मैंगो जाल देंगे आप इस केक को ओवन में भी बना सकते हैं और इसमें भी बना सकते हैं कुकर में भी अब मैंने इसको दो बार में डालना है सूजी को कटोरी दिल गई थी आधी ये है सूजी डाल दी है से मैंने एक कटोरी आधा कटोरी आधी चम्मच वेकिंग सोडर डाल दिया है और एक चम्मच वेकिंग पाउडर डाल दिया है अब इसको हम फैटा लेगा देंगे अब इसमें बनीला एसेंस भी डाल देते हैं एक चम्मच और इसमें पलट लेते हैं है है हमने इसमें और मैंने अपना ओवन बन सिस्टी डिग्री बर सेट कर दिया है और आदे घंटे के लिए मैं इसको रखने जा रही हूं यह हमारा सोजी मैंगो केक है भी आदे घंटे में बन जाएगा हमने इसको एजस काटने हैं इसके एजस काट लिए हैं इसको उपर उड़ता कर देंगे इसे यह नकल आया है अब इसको हम ऐसे करेंगे वह स्पंजी हो गया है अच्छा बना है केक यह केक बना दिया है हमने अब देखिए इसमें मैं काट के देखती हूं हमारा केक रेड़ी हो गया है अगर आपको पसंद आया हूँ तो प्लीज मेरे चैनल कोकिन भी उशा को लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा अब नेक्स ट्रेसिपी के साथ मिलते हैं बाई हथेलो भी वर्श नमस्कार कोकिन भी उशा में आप सबकर सागत है आज मैं मैंगो और सूजी का केक बना रही हूं जिसमें मैंने जो सामिगरी ली है वो यह है देर सो ग्राम सूजी है देर सो ग्राम मैंगो पल्प है 100 ग्राम मेरे पास घर की मलाई निकली हुई है और ये मैंने 50 ग्राम चीनी ली है इस मेंसे भी थोड़ी डालूंगे, आधी डालूंगे जादा नहीं क्योंकि ये हो सकता है जादा मीचह आम की वज़े से मीचह हो जाए तो 50 ग्राम मैंने ली है आधी डालूंगी जैसे देखती हूं टेस्ट करके देखूंगी उसके बाद इसे उतना करूंगी और ये मैंने आधी चम्मज बेकिंग सोटा लिया है और एक पूरी चम्मज मैंने ये बेकिंग पाउडर लिया है ये बनीला एसेंस की एक चम्मल जालूंगी और थोड़ से चूटी फूटी डालूंगी आज ड़क्रेशन के लिए ये हमारी सामिक्री हो गई अब हम इसको मिक्सर में एक क्रीम डालेंगे जो मलाई है हमारी और ये आधी सुगर डालूंगी आधी डालूंगी बस मैंगो तो उसके बाद देख Hersiみ को इसको फैटने के बाद इसमें मैं मैंगो फैट हूंगी रोकषन को दोनों को एक बार भार मिक्स कर लेंगे ये हमारी सब्सक्रीवारिक हो गई है अब इसमें हम ये जो मैंगो लिया है वो मैंगो राल देंगे आप इस केग को ओवन में भी बना सकते हैं और इसमें भी बना सकते हैं कुकर में भी अब मैंने इसको दो बार में डालना है सूजी को कटोरी दल गई थी आधी ये है सूजी डाल दी है इसमें मैंने एक कटोरी आधी चम्मच बेकिंग सोडर डाल दिया है और एक चम्मच बेकिंग पॉर्डर डाल दिया है अब इसको हम फैटा लगा देंगे अब इसमें बनीला एसेंस भी डाल देते हैं एक चम्मच और इसमें पलट लेते हैं ये है हमने इसमें मैंने अपना ओवन बन सिफ्टी डिग्री बार सेट कर दिया है और आदे घंटे के लिए मैं इसको रखने जा रही हूं ये हमारा सोजी मैंगो केक है अब ये आदे घंटे में बन जाएगा अब हमने इसको एजस काटने हैं इसके एजस काट लिए हैं इसके उपर उटा कर देंगे इसे ये निकल आया है अब इसको हम ऐसे करेंगे इसमें मैं काट के देखती हूं हमारा केक रखी हो गया है आपको पसंद आया हूँ तो प्लीज मेरे चैनल कोकिन भी उशा को लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा अब नेक्स ट्रेसिवी के साथ मिलते हैं बाई